CAA आज हम फिर वहीं खड़े हैं जहां साल 2019 में थे उस साल देश के हर हिस्से में CAA को लेकर विरोध चल रहा था और इस साल भी यानि 2024 में भी CAA को लेकर विरोध चल रहा है दरसल केंदर सरकार ने 11 मार्च को नागरिक्ता संशोधन अधिनियम यानि CAA के नियमों को लागू करने की अधिसूचना जारी करती है लोगसभा चुनाओ 2024 की तारीखों के एलान होने से ठीक कुछ समय पहले ही CAA नियमों को लागू होने पर केंदर ग्रे मंत्री अमिट शा ने प्रसंता जाहिर की है वहीवे पक्षितलों के इंडिया गडबंधन के नेताओं के अलावा AIMIM चीफ असदुदिन ओवैसी और बसपा सुप्रीमों मायावती ने इस पर नाराजगी जाहिर करते हुए अलग-अलग प्रतिक्रियाई दी है जिसके भीच असम के गोहाटी में विरोत प्रदर्शन अपने चरम पर आ गया है सूत्रों के मताबिक विरोत रोकने के लिए गोहाटी में जगा-जगा बैरिकेटिंग की गई है कई थानों के खाली परिसरों में अस्थाई जेल बनाए गए हैं देखा जाए तो इस बार आंदोलन उग्र हुआ तो ये राजगी की सभी 14 लोगसभा सीटों पर असर डालेगा पिछले लोगसभा चुड़ाओं में भाचपा 9 सीटे जीती थी वहीं असम में कॉंग्रिस की 16 दलों के सयुक्त विपक्षी मंच ने सीए के खिलाफ बड़े आंदोलन की धमकी दी है मंच के सदस्यों ने असम के राजजपाल गुलाब चंद कटारिया से मुलाकात की और राशपती द्रौपती मुर्मू के लिए एक ग्यापन सौपा जिसमें केंद्र सरकार की ओर से असम के लोगों पर सीए धोपने से रोखने का अनुरोध किया गया है वहीं असम के मुख्य मंत्री है मंद्विस्व सर्मा ने कहा है कि सडकों पर विरोध प्रदर्शन का कोई फायदा नहीं होगा क्योंकि ये पहले से ही संसद की ओर से पारित कानून है उन्होंने C.E.A. का विरोध करने वालों से कहा है कि उन्हें सुप्रीम कोट में अपने लड़ाई लड़नी चाहिए मुख्य मंत्री ने ये भी चेतावनी दी है कि अगर राजनेतिक दल बंद का आवाहन करते हैं तो वो रजिस्ट्रेशन हो सकते हैं क्योंकि गोहाटी हाई कोट ने पहले बंद पर रोक लगाने का आदेश पारित किया था